Welcome back to clean news U P. चलिए देखते हैं uttar pradesh की पच्चीस फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब छुट्टी के दिन भी दौड़ेगी तेजस एक्सप्रेस। देश की कॉर्पोरेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस अपनी छुट्टी के दिन भी काम करेगी। इस ट्रेन को सप्ताह में एक दिन मंगलवार को आराम मिलता है, लेकिन दीपावली के बाद लखनऊ से नई दिल्ली वापसी के लिए होने वाली भीड़ को देखते हुए पच्चीस अक्टूबर को मंगलवार के दिन भी चलाएगा। इतना ही नहीं, अब ये कॉर्पोरेट ट्रेन अगले आदेश तक सप्ताह में छह दिन दौड़ेगी। खाली रह गई डी एल एड के पचास प्रतिशत seats. D El Ed diploma in elementary education दो हज़ार बाईस के तहत रिक्त सीट्स को शत प्रतिशत भरे जाने के लिए शासन ने सीधे प्रवेश की अनुमति दी है। इससे डाइट समेत निजी कॉलेजेस में पचास प्रतिशत से अधिक रिक्त सीट्स के भरने की उम्मीद जग गई। प्रवेश की प्रक्रिया को शुरू कर दिया गया है। गोरखपुर की अठहत्तर ग्राम पंचायतों की बदलेगी सूरत। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फेज दो के अंतर्गत पांच हजार से अधिक आबादी वाली जिले की अठहत्तर ग्राम पंचायतों को ठोस और तरल कूड़ा निस्तारण के लिए तेईस करोड़ उन्नीस लाख रुपए स्वीकृत किए गए हैं। इस योजना के अंतर्गत ओ डी एफ प्लस के लिए अट्ठानवे ग्राम पंचायतों का चयन किया गया था, जिनमें से सत्रह को पहले ही धनराशि जारी की जा चुकी है। इन रुपयों ने इन गांवों को स्वच्छ ग्राम पंचायतों को ओ डी एफ प्लस बनाने के लिए ठोस और तरल कूड़ा निस्तारण के लिए अभियान चलाया जाएगा। एस जी पी जी आई में खुलेंगे तीन नए विभाग, सिर और गर्दन की सर्जरी की मिलेगी सुविधा। संजय गांधी स्नातकोत्तर आयुर्विज्ञान संस्थान में तीन नए विभाग खुलेंगे। संस्थान के छियानवे शासी निकाय बैठक में सिर और गर्दन की सर्जरी, बाल चिकित्सा, एंडोक्रिनोलॉजी, संक्रामक रोग और वैक्सीन अनुसंधान के नए विभागों के सृजन को मंजूरी दी गई। मुख्य सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा ने कहा कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य होने के बावजूद uttar pradesh के किसी भी अस्पताल में सिर और गर्दन सर्जरी विभाग नहीं था। संस्थान में ये विभाग सिर और गर्दन के कैंसर का उपचार करेगा, जो uttar pradesh में पाए गए कुल कैंसर के मामलों का इक्कीस प्रतिशत है। आज लगेगा रोजगार मेला, बेरोजगार को मिलेगा फायदा। I T I diploma B Tech management से लेकर स्नातक और परास्नातक की डिग्री रखने वाले छात्र छात्राओं के लिए लखनऊ में रोजगार का मौका मिल रहा है। डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय और उससे जुड़े कॉलेजेस के छात्र छात्राओं के लिए सक्षम रोजगार मेला आज तेईस सितंबर को लग रहा है। ये रोजगार मेला S R institute of management and technology Bakshi का तालाब में लगेगा। इस रोजगार मेले में छात्र छात्राएं मुफ्त पंजीयन करा सकते हैं। अब स्टेशन पर तीन महीने तक लगा सकेंगे ओ एस ओ पी काउंटर। क्षेत्रीय उत्पादों को बढ़ावा देने और स्वयंसेवी संस्थाओं, बेरोजगार व हुनरमंदों को राहत देने के लिए रेलवे ने अपनी एक स्टेशन एक प्रोडक्ट पॉलिसी में बदलाव किया। अब रेलवे स्टेशन पर एक स्टेशन एक उत्पाद के स्टॉल तीन महीने के लिए आवंटित किए जाएंगे। इससे बेरोजगारों और हुनरमंदों को आत्मनिर्भर बनने के लिए अधिक से अधिक मौका मिल सकेगा। रेलवे ने अपने स्टेशन पर स्वयंसेवी संस्थाओं, हुनरमंद और बेरोजगारों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक स्टेशन एक प्रोडक्ट योजना की शुरुआत की है।
यूपी के तीन शहरों में बने तेरह परीक्षा केंद्र, पांच हजार सात सौ छियानवे अभ्यर्थी होंगे शामिल। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा दो हज़ार बाईस की मुख्य परीक्षा सत्ताईस सितंबर से शुरू होगी। ये प्रदेश के तीन शहरों में तेरह केंद्रों पर कराई जाएगी। दो पालियों में चार दिन चलने वाली मुख्य परीक्षा के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने तैयारी पूरी कर ली। पी सी एस मुख्य परीक्षा में इसमें पांच हजार सात सौ छियानवे अभ्यर्थी शामिल होंगे। सबसे अधिक अभ्यर्थी लखनऊ में परीक्षा देंगे। यू पी पी एस सी की वेबसाइट पर परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं। लखनऊ से सटे एक सौ पंद्रह रूट्स पर हर दस मिनट में मिलेंगी बसेस। लखनऊ से सटे हुए एक सौ पंद्रह मार्गों पर परिवहन सेवाएं बेहतर होंगी। छोटे छोटे रूट्स पर यात्रियों को हर दस मिनट पर निजी वाहन मिल सकेंगे। इसके लिए चालीस बस मालिकों ने परमिट के लिए आवेदन किया है। इन आवेदनों पर गुरुवार को मंडलायुक्त के यहां बुलाई गई क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण की बैठक में निर्णय लिया गया। क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण के सचिव रामफेर द्विवेदी ने बताया कि सभी वाहन स्वामियों के आवेदन पत्रों की जांच हो गई है। बैठक में परमिट मुद्दों पर चर्चा के बाद फैसला लिया। इसके अलावा उच्च न्यायालय, राज्य परिवहन अपीलीय और विभिन्न आदेशों के अनुपालन में अंतिम फैसला होगा। पेंशन के लिए तीस सितंबर तक पूरा कर लें ये काम, नहीं तो हो जाएंगे वंचित। वृद्धावस्था पेंशन योजना के तिरानवे हजार छह सौ बत्तीस समस्त लाभार्थियों का आधार प्रमाणीकरण का कार्य संपन्न कराया जा रहा है। लाभार्थियों के आधार प्रमाणीकरण के लिए विकासखंड निकाय, वार्डवार, मोहल्लावार शिविर, जोनवार शिविर, बैंकों से अभिलेख प्राप्त कर आधार प्रमाणीकरण का कार्य युद्ध स्तर पर कराया जा रहा है। आधार प्रमाणीकरण की अंतिम तिथि तीस सितंबर निर्धारित की गई है। ये जानकारी निदेशक समाज कल्याण राकेश कुमार ने दी। नियमों में फंसे यूपी के किसान मांग रहे स्प्रे ड्रोन। कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव के वाहक बताए जा रहे महंगे ड्रोन पर सब्सिडी की उम्मीद कर रहे किसान नियमों में फंस गए। विभाग का कहना है कि ड्रोन पर सब्सिडी तो मिलेगी, लेकिन शर्त है कि किसान पर बी एस सी एग्रीकल्चर की डिग्री होनी चाहिए। इसी शर्त के कारण बागपत में स्प्रे ड्रोन के लिए पांच किसानों के आवेदन अब तक निरस्त हो चुके हैं। किसानों की आय बढ़ाने और लागत कम करने के लिए फसलों पर छिड़काव के लिए ड्रोन पर सब्सिडी की योजना तैयार की गई थी। इसके लिए किसानों से आवेदन मांगे गए। ड्रोन खेत में दवा का छिड़काव मिनटों में कर रहे हैं। इसके जरिए समय के साथ साथ कीटनाशक दवा और उर्वरक की भी बचत होगी। खेतों में कटीले तारों पर योगी सरकार ने लगाया बैन, केवल रस्सी लगाने के दिए निर्देश। उत्तर प्रदेश सरकार ने आवारा पशुओं को प्रवेश करने से रोकने के लिए व्यापक रूप से लगाए गए खेतों के अंदर कांटेदार तारों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया। अधिकारियों ने स्थानीय लोगों को अपने खेतों में सामान्य रस्सियों का इस्तेमाल करने का निर्देश देने को कहा। आवारा पशुओं को लगातार किसानों द्वारा खेतों में लगाए जा रहे कटीले तारों से हानि पहुंच रही थी, वो घायल हो रहे थे। शासन ने अब इन कटीले तारों को खेतों में लगाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया। साथ ही डी एम को आदेश दिया कि वो इनको हटवाकर सामान्य रस्सी का किसानों से प्रयोग कराएं। पहली अक्टूबर से गोरखपुर जंक्शन पर पांच मिनट कम रुकेंगी चालीस ट्रेन। पहली अक्टूबर से गोरखपुर जंक्शन पर चालीस ट्रेन का ठहराव पांच मिनट कम हो जाएगा। इन ट्रेन का स्टॉपेज पंद्रह मिनट के बजाय दस मिनट का होगा। जंक्शन पर प्लेटफॉर्म्स के हमेशा पैक रहने की समस्या को देखते हुए रेल प्रशासन एक अक्टूबर से बड़े बदलाव की तैयारी में जुटा है। इससे आउटर पर खड़ी ट्रेन को आसानी से लाइन क्लियर मिल सकेगा।
इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बढ़ी हुई फीस के मुद्दे पर सपा विधायक वेल में उतरे, सदन स्थगित। यूपी के विधायी इतिहास में एक नया अध्याय जुड़ेगा। मौजूदा विधानमंडल सत्र का एक दिन पूरी तरह दोनों सदनों के महिला सदस्यों के नाम रहेगा। देश में इसे अपनी तरह का पहला प्रयोग माना जा रहा है। इससे ठीक पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विधानसभा और विधान परिषद की सभी महिला सदस्यों को एक पत्र और फोल्डर भेजकर अनूठी पहल की। प्रदेश सरकार के द्वारा सात अप्रैल उन्नीस सौ नवासी के एक आदेश की आड़ में सार्वजनिक संपत्तियों को राजस्व रिकॉर्ड में बतौर वक्फ दर्ज करवाए जाने के मामले की जांच के नए आदेश से सियासत गर्मा गई है। अयोध्या में फिर बनेगा दीपोत्सव का वर्ल्ड रिकॉर्ड। अयोध्या में एक बार फिर से दीपोत्सव का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनेगा। तेईस अक्टूबर को साढ़े चौदह लाख दीप जलाकर नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। गुरुवार को सीएम योगी आदित्यनाथ के सलाहकार अवनीश अवस्थी ने अयोध्या पहुंचकर तैयारियों का जायजा लिया। उसके साथ पर्यटन विभाग के प्रमुख सचिव मुकेश मेश्राम भी रहे। दोनों अधिकारियों ने लता मंगेशकर चौक का निरीक्षण किया। रामकथा पार्क में छठवें दीपोत्सव को कैसे भव्य बनाया जाए, इस पर मंथन किया। जिले के सभी वरिष्ठ अधिकारी बैठक में शामिल रहे। लता मंगेशकर के जन्मोत्सव पर लता मंगेशकर चौक का उद्घाटन किया जाएगा। आगरा में बारिश के चलते निरस्त हो गई झांसी जालौन की भर्ती, अब दस अक्टूबर को होगी। आगरा में अग्निवीर भर्ती रैली में बारिश का खलल पड़ गया। लगातार हो रही बारिश के चलते गुरुवार को झांसी और जालौन की भर्ती रैली को रोकना पड़ा। अब इन अभ्यर्थियों को दस अक्टूबर को मौका मिलेगा। बारिश का मुजफ्फरनगर में आयोजित भर्ती रैली पर भी देखने को मिला। वहां भी काफी कम संख्या में अभ्यर्थी पहुंचे। सेना भर्ती कार्यालय की ओर से बीस सितंबर से दस अक्टूबर तक आगरा के आनंद इंजीनियरिंग कॉलेज में अग्निवीर भर्ती रैली आयोजित की गई। बताया जा रहा है कि गुरुवार को बारिश की वजह से भर्ती रैली को कई बार रोकना पड़ा। akhilesh yadav की मांग, सभी सरकारी नौकरी में महिला आरक्षण तैंतीस प्रतिशत। उत्तर प्रदेश विधानमंडल के मानसून सत्र का चौथा दिन ऐतिहासिक रहा। महिला सदस्यों को समर्पित मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ ही नेता प्रतिपक्ष akhilesh yadav ने भी संबोधित किया। akhilesh yadav ने इस दौरान प्रदेश में पुलिस समेत सभी सरकारी नौकरियों में महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण देने के साथ ही लड़कियों की के जी से लेकर पी जी तक की मुफ्त शिक्षा की मांग की। सीएम योगी बोले, पहले ही हो जाना था सदन में नारी सम्मान का काम। उत्तर प्रदेश विधानमंडल के मानसून सत्र के चौथे दिन को गुरुवार को महिला सदस्यों को समर्पित किया गया। मानसून सत्र के चौथे दिन विधानसभा को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने संबोधित किया। सदन में गुरुवार को तिरपन महिला विधायकों को अपनी बात रखने का मौका दिया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि हमें बेहद प्रसन्नता है कि आज सदन में सभी लोग नारी शक्ति को देख रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि सभी महिला जनप्रतिनिधियों को मेरी बधाई, सभी सदस्यों को उत्तर प्रदेश के ऐतिहासिक दिन की बधाई। आज सदन का दिन महिलाओं के नाम है। शहर में शामिल हुए गांव के लोगों कब तक नहीं देना होगा हाउस टैक्स। उत्तर प्रदेश नगरपालिका वित्तीय संसाधन विकास बोर्ड की विधान परिषद में रखी गई वार्षिक रिपोर्ट में निकाय सीमा में शामिल नए क्षेत्रों में जरूरी सुविधा होने तक गृह कर की वसूली न करने की संस्तुति की गई। इसके साथ ही ये भी संस्तुति की गई कि आवासीय भवनों की तरह दस वर्ष से पुराने अनावासीय भवनों में कर में छूट का प्रावधान होना चाहिए। राज्य सरकार ने निकायों की आय में बढ़ोतरी के लिए उत्तर प्रदेश नगरपालिका वित्तीय संसाधन विकास बोर्ड का गठन किया है।
सर्वे में खुलासा, यूपी में भरे हुए हैं गैर मान्यता प्राप्त मदरसे। मदरसों की दशा सुधारने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने सर्वे शुरू कराया है। सर्वे चल रहे हैं। स्थिति यह है कि प्रदेश के बाईस जिलों में अब तक हुए तकरीबन चार हजार मदरसों के सर्वे में पाँच सौ पैंतीस ऐसे मिले हैं जो बिना मान्यता के संचालित हो रहे हैं। सर्वे के दौरान कई जिलों में इस तरह के मदरसे भी सामने आए जिनके बारे में विभाग को कुछ पता ही नहीं। इन मदरसों को कहां से और कितना फंड मिल रहा है, इस बारे में जानकारी जुटाई जा रही है। योगी से मुलाकात के बाद ओम प्रकाश राजभर के बदले सुर, सपा बसपा को कोसा। सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात के बाद सुबह सपा चीफ ओम प्रकाश राजभर के सुर अचानक बदल गए। उन्होंने सपा बसपा को जमकर कोसा तो सीएम की तारीफ के पुल बांध दिए, उनका आभार जताया। ओपी राजभर ने रात सीएम योगी से मुलाकात की थी। लाल मीडिया से उन्होंने कहा कि पूर्व सरकारों ने भर राजभर को त्रिशंकु बनाकर रखा, लेकिन सीएम योगी ने हमारी बात सुनने के बाद तत्काल भर राजभर को अनुसूचित जनजाति में शामिल किए जाने का प्रस्ताव केंद्र को भेजने के निर्देश दिए। पाँच सौ पैंतीस रुपए की आसान किस्त पर कर सकेंगे ज्योतिर्लिंग की यात्रा। I R C T C पंद्रह से बाईस अक्टूबर तक चार ज्योतिर्लिंग के दर्शन कराने का पैकेज लॉन्च किया है। ये पैकेज सात दिन और आठ रात के लिए होगा। पैकेज का मूल्य पंद्रह हजार डेढ़ सौ रुपये प्रति व्यक्ति तय किया गया। पैकेज की खास बात यह है कि इच्छुक श्रद्धालु ई एम आई के जरिए पाँच सौ पैंतीस रुपये प्रति माह की किस्त पर यात्रा करने की सुविधा पा सकते हैं। चार ज्योतिर्लिंग में ओमकारेश्वर, महाकालेश्वर, सोमनाथ और नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, द्वारिकाधीश मंदिर और भेंट द्वारिका के दर्शन कराए जाएंगे। वहीं द्वारिका स्थित शिवराजपुर बीच की भी सैर का मजा ले सकेंगे। ए I am I am अध्यक्ष ओवैसी ने वक्फ संपत्तियों के सर्वे को बताया दूसरा एन आर सी। उत्तर प्रदेश सरकार के मदरसा के सर्वे को दारुल उलूम की हरी झंडी मिलने के बाद ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी अब नया राग अलापने में लगे हैं। अब ओवैसी प्रदेश में वक्फ की संपत्तियों के सर्वे को लेकर राजनीति के मैदान में कूद पड़े हैं। उत्तर प्रदेश में वक्फ सर्वे की संपत्तियों को लेकर असदुद्दीन ओवैसी का बयान आने लगा है। हैदराबाद से सांसद ओवैसी ने वक्फ सर्वे को लेकर कहा कि एन आर सी और वक्फ के सर्वे में कोई फर्क नहीं। उन्होंने कहा कि जैसे एन आर सी जबरदस्ती थोपा जा रहा है, वैसे ही वक्फ सर्वे की संपत्ति का सर्वे हो रहा है। देश और प्रदेश में राष्ट्रवाद जबरदस्ती थोपा जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरा टी ट्वेंटी आज, बारिश के आसार। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज का दूसरा मुकाबला नागपुर में आज खेला जाएगा। इस मैच पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। दरअसल नागपुर में बारिश के कारण गुरुवार को भारत और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी अभ्यास नहीं कर सके। आज भी बारिश के आसार हैं। ये अनुमान लगाया जा रहा है कि मैच प्रभावित हो सकता है। अब छात्रों की भागीदारी से दूर करेंगे कमियां सारी। मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय ने अपनी व्यवस्था की बेहतरी के लिए अनूठी पहल की। विश्वविद्यालय अपनी सभी शैक्षणिक, सह शैक्षणिक और शिक्षणेतर कमेटीज में छात्रों को जगह दे रहा है, जिससे व्यवस्था का शत प्रतिशत छात्रोपयोगी होना सुनिश्चित किया जा सके। साथ ही उन कमियों को दूर किया जा सके जिनकी जानकारी व्यवस्था में छात्रों की सहभागिता न होने से नहीं हो पाती। ऐसा कदम उठाकर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय अन्य विश्वविद्यालयों के नजीर बन रहा है।
तीन से चार दिन का माहौल तैयार, हल्की से मध्यम बारिश के आसार। मौसम विशेषज्ञ के अनुसार बारिश के लिए पूर्वी uttar pradesh के दक्षिण हिस्से में एक हवा के निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जो एक से दो दिन में पूर्वी से लेकर पश्चिमी uttar pradesh तक पहुंचेगा। इसके अलावा प्रदेश के दक्षिणी हिस्से में ही एक हजार फीट की ऊंचाई पर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना है। ये वायुमंडलीय परिस्थितियां अगले तीन चार दिन तक कुछ स्थानों पर आंधी सरीखी तेज हवा के साथ बारिश की वजह बनेंगी। तो ये थी आज की पच्चीस फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।